नमस्कार and I welcome to all of you in global lookout. दोस्तों रिसेंटली ये न्यूज़ आ रही है कि china ने एक और एज गेन कर लिया है इंडो पैसिफिक एरिया में, और इंडो पैसिफिक में china को एज मिल रहा है, जिसको हम लोग समझ सकते हैं कि इंडिया के लिए एक बहुत ही ज़्यादा ख़राब न्यूज़ वाली बात है। ऐसा ही कुछ इस बार हुआ है। हुआ क्या है, हेडलाइन है, इसको पढ़ो आप लोग। Construction begins in Cambodia on new 1.5 billion port built by China. तो इससे समझ ही गए होंगे आप लोग कि क्या हुआ है कि ये जो पोर्ट है ये china बना रहा है CAMBODIA में। किस पोर्ट की बात हो रही है मैं आगे आप लोग को बताऊंगा। सबसे पहले मैप में आप लोग को दिखा देता हूँ कि CAMBODIA कहाँ पर है और किस रीजन की बात हो रही है। यहाँ पर आप लोग देखोगे तो ये आप लोग को साउथ ईस्ट एशिया में एक कंट्री मिलेगी CAMBODIA, और इसके ठीक बगल में यहाँ पर आप लोग को मिलेगा थाईलैंड। China है यहाँ पर और इंडिया हम लोग जानते हैं इधर। इस कंट्री में CAMBODIA में ऑलरेडी china जो है एक पोर्ट यहाँ पर बना चुका है जिसको रीम पोर्ट कहा जाता है, और यूएसए कहता है कि ये जो पोर्ट है ये china का पहला मिलिट्री पोर्ट है इंडो पैसिफिक में। पूरे वर्ल्ड में जो china का मिलिट्री पोर्ट है china के बाहर, वो आप लोग को पता होगा, सबसे पहला है जिबूती में एक पोर्ट बनाया है china ने वो, और उसके बाद दूसरा ये है। और सिर्फ इंडो पैसिफिक की बात करो तो पहला ये है। तो यूएसए तो कहता है कि ये मिलिट्री पोर्ट है और पहला मिलिट्री पोर्ट है इंडो पैसिफिक में, लेकिन china और CAMBODIA जो है वो इस चीज़ को मना करते हैं कि सबसे पहले तो ये कहते थे कि नहीं, यहाँ पर कोई मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बन रहा है, इसको मिलिट्री पोर्ट नहीं बनाया जा रहा है। उस, उसके बाद ये कहने लगे कि नहीं, china को इसमें मिलिट्री का एक्सेस नहीं है। तो इस चीज़ से china जो और CAMBODIA जो है वो मना करते आ रहे हैं कि नहीं, ये मिलिट्री पोर्ट नहीं है या china के मिलिट्री के लिए ये पोर्ट नहीं है, लेकिन यूएसए जो है वो इसको नहीं मानता है, वो इसको मिलिट्री पोर्ट ही कहता है china का। और इस तरीके की बातें, इस तरीके के स्टेटमेंट जो china से आते हैं, जाहिर सी बात है इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता है, क्योंकि लास्ट ईयर अगस्त में क्या हुआ हम लोग ने देखा, श्रीलंका में china ने हम्बनटोटा पोर्ट जो है उसका वो लीज पे लिया है 99 साल के लिए, और श्रीलंका हमेशा से ये कहता आ रहा था कि ये जो पोर्ट है ये china को मिलिट्री पर्पस के लिए इस्तेमाल नहीं करने दिया जाएगा, ये पोर्ट china के मिलिट्री यूज़ के लिए नहीं है। लेकिन लास्ट ईयर अगस्त में china ने पूरा प्रेशर बना के श्रीलंका पे, इंडिया ने बहुत ज़्यादा रोकने की कोशिश की, लेकिन पूरा प्रेशर बना दिया श्रीलंका पे, और फाइनली उसका जो स्पाई शिप था, जो जासूसी के लिए वाला शिप था china का, जिसमें खूब ज़्यादा रेडार वगैरह लगे हुए थे, युआंग वांग 5 इस शिप का नाम था, इसको यहाँ पर डॉक कराई दिया। इंडिया जो है वो मना करता रहा श्रीलंका को कि खबरदार इस शिप को तो आप डॉक करने दिया यहाँ पर तो, लेकिन श्रीलंका को मजबूरी में ये शिप जो है इसको डॉक करने देना ही पड़ा। तो china कभी भी ये कहे कि नहीं हम लोग मिलिट्री पर्पस के लिए यूज़ नहीं करेंगे, या फिर इस तरीके की कोई बातें कहे कि हम लोग जो हैं वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, किसी कंट्री को डेवलप करना चाहते हैं, तो इस तरीके की चीज़ों पे जो विश्वास है वो नहीं किया जा सकता है। अब यहाँ पर देखो आप लोग, ये जो मैप है इसमें ये वाला जो प्रोविंस है CAMBODIA का, इसको कहा जाता है Kompot प्रोविंस। यहाँ पर china एक पोर्ट बनाएगा और ये पोर्ट जो है ये मल्टीपर्पज सी पोर्ट होगा और डीप वाटर सी पोर्ट होगा। डीप वाटर सी पोर्ट जो होता है वो हैवी वेसल्स के लिए होता है, हैवी जो शिप्स होती है वो वहाँ पर आ सकती हैं, उनके लिए ये पोर्ट जो है यहाँ पर बनाया जाएगा।
इसका प्रोजेक्ट china को जो है वो मिल चुका है और china ने जैसा कि हम लोग ने देखा हेडलाइन में कि इस पे construction जो है वो शुरू भी कर दिया है। इस प्रोजेक्ट को मेगा प्रोजेक्ट कहा जा रहा है। इसी प्रोजेक्ट के अंदर कई चीज़ों जो है वो डेवलप की जाएंगी यहाँ पर, जैसे कि कंटेनर टर्मिनल हो गया, स्पेशल इकोनॉमिक जोन है जो है वो उसको डेवलप किया जाएगा इस एरिया में, उसके लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर लगते हैं वो यहाँ पर सेटअप किया जाएगा। फ्री ट्रेड एरिया की तरह पूरा इसको क्रिएट किया जाएगा। उसके बाद लॉजिस्टिक हब बनाने के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर ज़रूरत है वो यहाँ पर लगाया जाएगा। ऑयल रिफाइनरीज लगाई जाएगी, टर्मिनल्स वगैरह जो हैं कंसाइनमेंट्स के लिए, साथ ही साथ जो टूरिस्ट वेजल्स हैं उनके लिए भी यहाँ पर डेवलप किया जाएगा। टोटल पंद्रह साल का ये जो प्रोजेक्ट है वो बताया जा रहा है और तीन फेज में इसको बनाया जाएगा। काफ़ी ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट है एक तरीके से ऐसे समझा जा सकता है वो आने वाला है china की तरफ से CAMBODIA को पहले की तरह। पहले भी china, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, नेवल बेस वगैरह बना चुका है, जिसको यूएसए कहता है china का मिलिट्री पोर्ट है और ये लोग मना करते हैं। और china के जो न्यूज़पेपर है ना, उसको अगर आप लोग देखो तो ये खुद से इस चीज़ को क्लेम करते हैं, खुद ही से अपनी तारीफ करते हैं कि हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम है CAMBODIA में, हमारे जो इन्वेस्टमेंट है CAMBODIA में, जो उसकी वजह से CAMBODIA जो है वो बहुत तेज़ी से डेवलप कर रहा है। जबकि चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट्स की जो रियलिटी होती है, चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट्स के बाद कंट्री में होता क्या है वो हम सब जानते हैं और CAMBODIA को भी इससे सीखने की ज़रूरत। और इस चीज़ को अगर आप लोग इंडिया के पॉइंट ऑफ से व्यू से देखो तो इंडिया के लिए बहुत ही ज़्यादा बुरी खबर है, क्योंकि बहुत टाइम से china जो है वो इंडियन ओशियन में अपनी पकड़ बनाने की कोशिश कर रहा है। इंडियन ओशियन का जो एक्सेस है वो उसका अलग अलग रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहा है। इसके लिए वो चाहे म्यांमार हो गया, चाहे CAMBODIA जैसा कि हम लोग ने देखा वो हो गया, पाकिस्तान इस एरिया में हो गया, इंडोनेशिया हो गया, इन सब कंट्रीज़ के साथ कोऑपरेट कर रहा है ताकि इंडियन ओशियन में वो अपना होल्ड मजबूत कर सके और इंडिया को पूरी तरीके से घेर सके। स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी के बारे में आपने पहले भी सुना होगा, इसमें china जो है वो यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करके अपनी प्रेजेंस बना के इंडिया को पूरी तरीके से घेरने की कोशिश करता है। तो ये चीज़ जो है ये भी उसी के लिए एक नया इन्वेस्टमेंट देखा जा रहा है। लेकिन यहाँ पर हो सकता है आपके मन में ये सवाल आए कि CAMBODIA जो है वो तो इंडियन ओशियन में है भी नहीं, वो यहाँ से बिलोंग भी नहीं करता है, यहाँ पर और इंडियन ओशियन में क्या लेना देना है, CAMBODIA में कोई पोर्ट बना के china इंडिया को कैसे घेर सकता है। तो देखो क्या है ना कि मान लो चलो इंडियन ओशियन के थोड़ी देर के लिए बात किनारे करते हैं हम लोग, पूरे इंडो पैसिफिक की अगर हम लोग बात करें तो इंडो पैसिफिक में china का इन्वेस्टमेंट इस एरिया में, इसकी जो पकड़ है यहाँ पर वो मजबूत करता है। इसकी पावर प्रोजेक्शन जो है, इसकी मिलिट्री को डिप्लॉयमेंट कहीं करना हो तो उसमें एडवांटेज देता है, एक तरीके से स्ट्रेटेजिक एडवांटेज china को यहाँ पर देता है। दूसरा, यहाँ पर जो आप लोग कंट्री देख रहे हो थाईलैंड, इसके साथ china ने प्लान किया है एक कैनाल का जिसको कहा जाता है कैरा कैनाल। यहाँ पर china कहता है कि ये थोड़ा सा लैंड जो है थाईलैंड का, इसको काट के हम लोग एक कैनाल बनाते हैं जिसके थ्रू जो रास्ता है इंडियन ओशियन का वो यहाँ से बन जाएगा। तो समझो आप लोग, CAMBODIA में इसने अपना मिलिट्री बेस बना लिया, अपनी मिलिट्री की जो प्रेजेंस है वो बना ली, साथ ही साथ यहाँ से एक रास्ता बना लिया। अब इसको इंडियन ओशियन में एंटर करने से कोई रोक भी नहीं सकता है अगर ये कैनाल जो है ये china बना लेता है तो।
अभी जो इंडियन ओशियन में एंटर करने का रास्ता है china के लिए या फिर इंडियन ओशियन से ईस्ट एशिया में भी जाने का जो रास्ता है वो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला रास्ता ये वाला है। mallacca straight से यहाँ पर इंडोनेशिया होते हुए फिर ईस्ट एशिया में एंटर किया जाता है, फिर पैसिफिक में जाया जाता है। और यहाँ पर फिर इसके ऊपर आप लोग को पता होगा इंडिया का एक आइसलैंड है जिसको नाम है andaman & nicobar आइसलैंड। इस आइसलैंड्स पे इंडिया ने काफ़ी ज़्यादा मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बना रखा है, मिलिट्री डिप्लॉयमेंट यहाँ पर जो है कर रखी है। प्लस अभी हाल में ही एक ग्रेट निकोबार प्लान भी इंडिया लेके आया था जिसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेगा यहाँ पर ट्रेड के पर्पज़ के लिए, एक तरीके से लॉजिस्टिक हब बनाने का पूरा प्लान है इंडिया का। इस पर भी मैंने वीडियो डाली थी, लिंक जो है उसका मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बहुत ही ज़्यादा बड़ा और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है ये इंडिया का, जिससे मैं कह सकता हूँ कि china को बहुत ही ज़्यादा डर लगता है। तो वो वीडियो भी आप लोग जाके देखिएगा, आपको पसंद आएगा वो लोग वीडियो। और यहाँ पर जैसा कि मैंने आप लोग को बताया मिलिट्री की डिप्लॉयमेंट भी बहुत ज़्यादा है china की। उसके बाद आप लोग देखोगे ना तो यहाँ पर एक आइसलैंड है इंडोनेशिया का, जहाँ पर सबंग पोर्ट है। इस पोर्ट का भी जो एक्सेस है मिलिट्री पर्पस के लिए वो मिला हुआ है इंडिया को 2018 से। जब भी इंडिया चाहे मिलिट्री पर्पस के लिए इसको इस्तेमाल कर सकता है। तो कहने का मतलब है इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करके इंडिया की यहाँ पर जो मिलिट्री प्रेजेंस है, जो यहाँ पर एक तरीके से एज है, वही कह सकते हो आप लोग, इसका इस्तेमाल करके कभी भी ये जो चौक पॉइंट है जहाँ से एंटर करता है china इंडियन ओशियन में, उसको ब्लॉक कर सकता है और china के लिए जो यहाँ से शिपमेंट जाता है उसको भी रोक सकता है। एक तरीके से कह सकते हो पूरे china को घुटने पर ला सकता है। इसीलिए ये जो पूरा एरिया है ये china के लिए बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल एरिया है, एक तरीके से दुखती नग है china की, जिसको कभी भी इंडिया दबा सकता है। इसी चीज़ को देखते हुए china जो है वो अलग-अलग रास्ता ढूंढता है इंडियन ओशियन में एंटर करने का, क्योंकि इंडिया में उसकी जो प्रेजेंस है, उसका जो होल्ड है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ाना चाहता है। हाल में ही आप लोग को पता होगा कि china ने एक इंडियन ओशियन समिट, समिट भी कराया था अपने यहाँ, जिसमें उसने अपनी ही बेइज्जती करा ली थी। एक तरीके से ज़्यादातर इंपॉर्टेंट कंट्रीज जो है उनने इस तरीके के सवाल इम्प्लिसिटली, डायरेक्टली नहीं, एक तरीके से इस तरीके का सिग्नल भेजा था china को कि जब तुम इंडियन ओशियन से बिलोंग करते ही नहीं हो तो इंडियन ओशियन का जो समिट है वो कैसे करा सकते हो। ऑस्ट्रेलिया ने तो साफ ये कह दिया था कि हम एक ही इंडियन ओशियन ग्रुप को जानते हैं जिसका मेंबर इंडिया भी है। तो एक तरीके से china ने खुद अपनी बेइज्जती करा ली थी और ये सबमिट कराना इस तरीके के एक्ट ये दिखाता है कि china बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिवली इस एरिया में अपने होल्ड जो है वो बढ़ाना चाहता है। और जो रास्ते की हमने बात की, एक तो मैंने आप लोग को बता दिया कि यहाँ पर china ने वो कर ही लिया, अपने मिलिट्री प्रेजेंस जो है वो बना ही लिया, करा कनाल फिर उसके बाद बनाने की कोशिश हो रही है, जिसके बाद बहुत आसानी से एंटर कर लेगा china यहाँ पर। उसके अलावा फिर china पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है वो भी आप लोग जानते होंगे, जिसके थ्रू china इस एरिया से ग्वादर पोर्ट के थ्रू बहुत आसानी से एंटर कर सकता है इंडियन ओशियन में। ये रास्ता जाहिर सी बात है शिपमेंट के लिए, ट्रेड के लिए उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो टेरेन है वो काफ़ी टफ है। लेकिन उसके बाद यहाँ पर भी एक अगर आप लोग देखोगे ना, china म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर, वो बनाने की बात हो रही है। तो ये भी एक रास्ता है China के लिए। तो कहने का मतलब है ये जो China की वल्नरेबिलिटी है mallacca straight को लेके, यहाँ पर इंडिया की जो बहुत ज़्यादा प्रेजेंस है जिससे China को डर लगता है, उससे जो खतरा है उसके अगेंस्ट में प्रोटेक्शन देने का काम ये जो China का इन्वेस्टमेंट है CAMBODIA में ये कर सकता है फ्यूचर में। लेकिन जैसे जैसे China जो है उसको एक्सेस मिलता रहेगा इंडियन ओशियन रीजन का, जैसे जैसे इंडियन ओशियन में वो अपनी प्रेजेंस बढ़ाता रहेगा, वैसे वैसे इंडिया के लिए जो खतरा है वो भी बढ़ता रहेगा। यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करके स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी के थ्रू, जैसे हम लोग ने बात की, इंडिया को घेरने की कोशिश करेगा और ये चीज़ इंडिया के लिए अच्छा नहीं है। इसीलिए इंडिया को इस तरीके की जो चीज़ें हैं इसको रोकने की ज़रूरत है। और यहाँ की जो कंट्रीज़ है, थाईलैंड हो गया, CAMBODIA हो गया, म्यांमार हो गया, इन सब के साथ कोऑपरेट करने की ज़रूरत है ताकि ये पूरी तरीके से China के साथ अलाइन ना हो जाए। साथ ही साथ लाइक माइंडेड कंट्रीज़ जो हैं, जैसे कि जापान है, यूएसए है, यूरोपियन यूनियन है, इनके साथ मिलके यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है ताकि इनकी जो हंगर है इन्वेस्टमेंट को लेके वो भी फुलफिल किया जा सके बिना इनके China पे डिपेंडेंट हुए। हाल में ही इस तरीके की न्यूज़ आई थी कि यूरोपियन यूनियन जो है उसने ये डिसाइड किया है कि हम लोग अगले चार पाँच सालों में 340 बिलियन का जो इन्वेस्टमेंट है वो करेंगे इंडो पैसिफिक रीजन में। तो इस चीज़ का फ़ायदा उठा के इंडिया को इनके साथ कोऑपरेट करके इस तरीके के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो है उसमें अपना से बढ़ाना चाहिए और इन कंट्रीज़ को China पे डिपेंडेंट होने से रोकना चाहिए। तो ये है पूरा वीडियो गाइज। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.